अरे चिंटू और पिंटू, तुम दोनों क्या कर रहे हो बच्चों? देखो देखो, अभी सुबह के साढ़े आठ ही बजे हैं और तुम दोनों क्या करने लगे? अरे चिंटू, तुम तो फ्रूटी पी रहे हो और यहाँ पर देखो पिंटू आइसक्रीम खा रहा है। अरे दोनों बच्चे, तुम दोनों कितने बदमाश हो गए हो। पता है सुबह सुबह ठंडा पीने से बीमार हो जाता है लड़का। अरे तुम दोनों बीमार हो जाओगे, तुम दोनों फालतू में गुड्डू और गुड़िया को परेशान करोगे। चलो गुड्डू और गुड़िया को बता के आते हैं। अरे गुड़िया, देखती हो क्या, तुम्हारे बच्चे सुबह सुबह आइसक्रीम खा रहे हैं, आइसक्रीम।
अरे भैया, उनको मैं कितना डांटूं, वो लोग बहुत ही ढीठ हो गए हैं, बहुत परेशान करते हैं मुझे।
हाँ हाँ गुड़िया, उनको जाके जल्दी से मना कर दो, समझे? वो लोग आइसक्रीम खाएंगे तो बीमार पड़ जाएंगे। और गुड्डू, तुम यहाँ क्यों बैठे हो रसोई घर में? अरे आज काम उल्टा क्यों हो रहा है? गुड़िया यहाँ पर बैठी है और गुड्डू अपने रसोई घर में बैठा है। अरे गुड्डू, आज कोई आ रहा है क्या भाई? तुम खाना बना रहे हो?
अरे हाँ भैया हाँ, आज मेरी बहन चुटकी आ रही है और उसी के लिए मैं खाना बना रहा हूँ, खाना। और बताओ आप कैसे हो?
ठीक है ठीक है भैया, आज आपकी बहन चुटकी आ रही है क्या? अरे गुड़िया, आज तुम्हारी देखो ननद आएगी चुटकी चुटकी। अरे यहाँ पर देखो चिंटू और पिंटू को भी बता दो। अरे चिंटू और पिंटू, आज तुम दोनों की बुआ जी आएंगी, चुटकी और उनके फूफा जी सोहन भी आएंगे और तुम्हारे दो दो भाई बहन भी आएंगे और तुम दोनों उनके साथ खेलना। आज तो बहुत मजा आने वाला है। आज की कहानी में इनके बुआ आएंगी और उनके दोनों बच्चे राजू और रानी भी आएंगे भाई, राजू और रानी भी। और देखो यहाँ पर तैयारी जोर शोर की चल रही। अरे ये कौन है? अच्छा अच्छा, लगता है यही तो सोहन है। अरे सोहन, कहाँ रह गई चुटकी, कहाँ रह गई?
अरे भैया भैया, वो रास्ते में ही है, बस थोड़ी देर रुक जाओ, वो मुझसे थोड़ी धीरे आ रही है ना, वो पहुंचने ही वाली होगी।
अच्छा अच्छा, चुटकी आने वाली है। यहाँ पर लगता है चुटकी की गाड़ी आ चुकी है। ओहो, यहाँ पर देखो चुटकी भी आ चुकी है। ओ वाह, चुटकी तो बहुत ही सुंदर लग रही है। चलो इसका पर्स उतार कर रखते हैं और चुटकी को यहाँ पर बिठाते हैं, यहाँ पर। अरे चुटकी, वहीं पर बैठी रहो बैठी रहो, हम तुम्हारी गाड़ी को पार्किंग में लगा देते हैं। ओहो, बहुत बढ़िया। लेकिन यहाँ पर देखो सोहन भी आ चुका है और चुटकी भी आ चुकी हैं। उनके दोनों बच्चे कहाँ हैं? अरे कहाँ हैं भाई बच्चे आपके? बस भैया बस, वो लोग दूसरी वाली गाड़ी में हैं, वो लोग पहुंचने वाले होंगे, पहुंचने वाले। अच्छा अच्छा, वो लोग भी दूसरी वाली गाड़ी में हैं। ओह देखो इनकी गाड़ी भी आ चुकी है। यहाँ पर देखो आ चुके हैं राजू और रानी। ओहो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बच्चों, आ जाओ नीचे उतर जाओ, बहुत बढ़िया, आ जाओ आ जाओ राजू, तुम भी नीचे उतर जाओ, लेट जाओ। चलो चलो इनकी भी गाड़ी हम पार्किंग में लगा देते हैं। ओह आ जाओ आ जाओ। अरे सोहन तुम घोड़े से नीचे नहीं उतरोगे क्या भाई? आ जाओ आ जाओ, यहाँ पर बैठो, यहाँ पर। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बैठे रहो, मैं तुम्हारी घोड़े को एक साइड खड़ा करके आता हूँ। यहाँ पर आ जाओ भाई, यहाँ पर। अरे यहाँ पर, अरे babli जरा गाड़ियों की रखवाली करते रहना तो। अरे बंटी, अरे यहाँ देखो bablu तो अभी उठा ही नहीं है और उनके बच्चे भी नहीं उठे हैं। और यहाँ पर देखो सारे काम babli ने निपटा दिए हैं और अभी ये लोग उठे ही नहीं हैं। अरे देखो सुबह के कितने लेट हो रहे हैं और ये लोग पड़ोसी लोग अभी उठे ही नहीं हैं। अरे भाई चिंटू और पिंटू, तुम्हारी बुआ और तुम्हारे फूफा आ चुके हैं। देखो तुम्हारी बुआ चुटकी यहाँ है और तुम्हारे फूफा सोहन यहाँ पर हैं और उनके दोनों बच्चे तो तुम्हारे पास जाकर बैठे हैं। देखो ये रानी है और ये राजू है। अरे जरा आओ और अपनी बुआ और फूफा जी से तो मिल लो। आ जाओ आ जाओ चिंटू, तुम पहले आ जाओ। चलो चलो अपने बुआ जी के और फूफा जी के पैर छुओ।
अरे खुश रहो बेटा, खुश रहो। और बताओ चिंटू बेटा, चिंटू बेटा कैसे हो तुम? चलो बुआ जी के। अरे खुश रहो बेटा, खुश रहो, खुश रहो। और बताओ पिंटू बेटा कैसे हो, कैसे हो? बुआ जी मैं तो ठीक ही हूँ, आप बताओ, आप बताओ।
अरे बढ़िया है भैया मेरा भी। अरे पिंटू तुम आ जाओ, तुम चलो चलो।
अरे पाए लागू बुआ जी, पाए लागू।
खुश रहो बेटा, खुश रहो।
अरे पाए लागू फूफा जी, पाए लागू।
खुश रहो बेटा, खुश रहो। और बताओ तुम दोनों की पढ़ाई लिखाई कैसी चल रही है, कैसी?
अरे बुआ जी पढ़ाई लिखाई तो बढ़िया ही चल रही है, बढ़िया। आप बताओ आप लोगों के तबीयत कैसे हैं? अरे भैया बढ़िया ही चल रहे हैं भैया, बढ़िया ही चल रहे हैं।
अरे चिंटू और पिंटू आ जाओ, राजू और रानी के साथ तो खेल लो जरा सा। यहाँ पर बैठ जाओ चिंटू, तुम यहाँ पर बैठ जाओ, और पिंटू तुम यहाँ पर बैठ जाओ। तुम लोग एक साथ खेलो कूदो, तब तक हम इनकी कुछ खातिरदारी कर देते हैं। अरे यहाँ पर देखो, अरे गुड़िया तुमने इनकी खातिरदारी के लिए कुछ बनाया कि नहीं भाई?
अरे भैया सब कुछ रेडी है, बस इनको ले जाकर देना है, जरा देकर आ जाते।
कहाँ पर है भाई, कहाँ पर है? अच्छा अच्छा, यहाँ पर तुमने उनके लिए कुछ रेडी किया है। ओह देखो देखो बिस्किट और पानी। अच्छा अच्छा, यहाँ पर देखो मैंने बिस्किट दे दिया, और ये लो फूफा जी पानी पियो, ये लो बुआ जी पानी पियो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई। चलो आप लोग पानी धानी पी के रेडी हो जाओ, तब हम लोग कुछ बातें कर लेंगे, ठीक है? चलो जल्दी से पानी पी लो। और वो लोग कहाँ गए भाई? आ जाओ राजू और रानी, तुम दोनों भी तो थक गए होगे ना, आ जाओ थोड़ा सा कुछ खा पी लो। चलो अपने मम्मी पापा के साथ थोड़ा सा कुछ खा लो। और ये बच्चा कहाँ है? अरे राजू तुम तो बहुत ही छोटे हो, आ जाओ अपने पापा के गोदी में बैठो। बहुत बढ़िया, जल्दी से कुछ खा पी लो और तब तुम लोग आराम करना, ठीक है? अरे गुड्डू आज कितने दिनों के बाद तुम्हारी बहन आई है, जरा उससे बातें बातें नहीं करोगे क्या?
अरे भैया क्या बताऊं, आज तो मैं उससे बहुत बातें करूंगा, बहुत बातें, कितनों दिनों के बाद आज बिना बातें किए उसे घर नहीं जाने दूंगा।
बाद आई है वो।
अच्छा अच्छा,
इतना बढ़िया है, ठीक है, आ जाओ आ जाओ, तुम अपनी बहन से जरा बातें बातें कर लो। बहुत बढ़िया, चलो तुम लोग सभी बातें करो और तब तक हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या कर रहे हैं बच्चे। अच्छा अच्छा, ये देखो बच्चे तो नाश्ता वास्ता करके बैठ चुके हैं और ये तीनों एक साथ में खेल रहे हैं, खेल रहे हैं। अरे भैया सुनते हो क्या, सुनते हो? हाँ हाँ गुड़िया, क्या हुआ चुटकी, क्या हुआ?
अरे भैया वो जरा सा मैं खाने के लिए कुछ सामान लाई हूँ चिंटू और पिंटू के लिए, जरा मेरी गाड़ी में पड़ा हुआ है, उसको ले आते तो चिंटू और पिंटू की मम्मी को दे देते, तो वो सभी को दे देती खाने के लिए।
अच्छा अच्छा चुटकी, तुम कुछ मिठाई लाई हो लगता है। ओह यहाँ पर देखो ढेर सारे फ्रूट्स लाई है तो चुटकी तो, ओह वाह बहुत बढ़िया, ये लो गुड़िया, ये लो, ये फ्रूट्स चुटकी लाई है। बहुत बढ़िया चुटकी, बहुत बढ़िया, तुम तो खूब अच्छे अच्छे फ्रूट लाई हो। यहाँ पर केला है, अमरूद है, संतरा है, ये देखो केला है, और यहाँ पर देखो काला वाला अंगूर है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ये लोग तो खूब बातें कर रहे हैं, खूब बातें करो तुम लोग। अच्छा अच्छा बच्चों, तुम लोग खेल चुके क्या अभी? क्योंकि तुम्हारे लौटने का समय हो चुका है, पता है चुटकी को भी देर हो जाएगी, और देखो सोहन को भी काम पे जाना रहता है, इसीलिए वो सुबह सुबह आ गया, उसे लौटना भी तो रहता है।
हाँ हाँ भैया सही कह रहे हो, सही कह रहे हो, हमें भी लौटना भी है, लौटना भी है। अरे भैया मैं आपसे अगली बार आती हूँ तो खूब देर तक मिलती हूँ। अरे चुटकी तुम हमेशा यही कहती हो, हमेशा तुम मुझसे मिलने के लिए आती हो या दौड़ते दौड़ते आती हो चली जाती हो। अरे भैया माफ़ करो माफ़ करो, लेकिन मुझे जाना पड़ेगा भैया। अरे ठीक है चुटकी, ठीक है भाई, तुम्हारा काम है, तुम जाओ, ठीक है ठीक है।
अच्छा अच्छा भैया चलो हम लोग रेडी हो रहे हैं, हमारी गाड़ी जरा वापस ले आते तो वहां से।
ठीक है चुटकी ठीक है, मैं ले आता हूँ।
अच्छा अच्छा, लगता है चुटकी और सोहन जाने के लिए तैयार हो गए हैं। गुड्डू और गुड़िया उन्हें बाय बाय कह रहे हैं। यहाँ पर देखो बच्चे इस वाली गाड़ी पे आ गए हैं, सोहन अपने घोड़े पर बैठ गया है और चुटकी चुटकी अपनी वाली गाड़ी पर बैठ गई है। चलो चुटकी उन्हें बाय कह दो और जाओ।
ठीक है भैया ठीक है, मैं जा रही हूँ, आप ही ना, आप जाओ जाओ। ठीक है भैया ठीक है।
तो वे देखो चुटकी तो चली गई और सोहन तुम भी चलो चलो। अच्छा अच्छा, यहाँ पर देखो चिंटू और पिंटू को पैसे मिले हैं, उनकी बुआ जी ने उन्हें खूब सारे पैसे दिए हैं। आ जाओ सोहन तुम भी आ जाओ। ये तिगड़िक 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 तिगड़िक, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो बच्चों वाली गाड़ी कहाँ पर है? आ जाओ आ जाओ बच्चों तुम भी चलो। ठीक है ठीक है। तो चिंटू और पिंटू से बाय भी तो कह दो।
बाय चिंटू और पिंटू बाय। ठीक है बाय बाय रानी और राजू बाय। तो देखो
आज यहाँ पर क्या हो गया। ओह ये दोनों बहुत ही खुश हो गए हैं पैसे पा करके, लेकिन उनके भाई उनके पापा जी को देखो वो बहुत ही दुखी हो गए हैं क्योंकि उनकी बहन जो चली गई घर। तो ठीक है गाइज, अगली कहानी में मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ। Okay guys bye.